हेलो जी, राधे राधे। तो आज इस वीडियो में बताऊंगी कि आप सिर्फ सात दिनों में कैसे अपने टूटते झड़ते रूखे सूखे बेजान होते हुए बालों में नई जान डाल सकते हैं, बालों की ग्रोथ अच्छी कर सकते हैं, डैंड्रफ खत्म कर सकते हैं, अपने बालों को काला घना लंबा मोटा मजबूत बना सकते हैं। हाँ जी, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है, इस्तेमाल करके देखना। सारी चीज़ें घरेलू हैं, आपको खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस्तेमाल करोगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना।
तो इस पावरफुल रेमेडी को तैयार करने के लिए हम लेंगे सबसे पहले चाय की पत्ती। चाय की पत्ती है जो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है हमारे बालों के लिए। अगर आप इसको कंटिन्यू इस्तेमाल करते हो तो आपके बालों को काला भी बनाएगी, घना बनाएगी, बालों में गजब की शाइन देगी, क्योंकि चाय की पत्ती में होता है बहुत ही ज़्यादा भरपूर मात्रा में कैफीन होता है जो हमारे बालों को काला करने में हेल्प करता है, बालों को गजब की शाइन देता है और हमारे इस स्कैल्प में इन्फेक्शन वगैरह होता है उसको भी दूर करता है और स्कैल्प को हमारे को जड़ों को मजबूत बनाता है। अगर आप इसे टोनर को जो मैं बना बता रही हूँ आपको अगर इस्तेमाल करोगे ना तो आपके बालों में जो बाल टूट रहे हैं बीच में से, जो झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है और रूखे सूखे बेजान बाल हो गए ना, वो टूटना झड़ना भी बंद होगा और रूखे सूखे बेजान बाल हैं आपके काले घने लंबे मोटे मजबूत बनेंगे। पर इस रेमेडी को बनाना कैसे है इस बात का आप खास ख्याल रखें। जिस तरह मैं बता रही हूँ आपको उसी तरीके से बनानी है और उसी तरीके से अपने बालों में से लगाना है। तो हम ले लेंगे चाय की पत्ती अपनी बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग जो ये रेमेडी है इसे चाहे लेडीज़ हों जेंट्स हों कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। तो मैं हम लेंगे चाय की पत्ती, दो चम्मच चाय की पत्ती ले लेनी है। हाँ जी, और उसके बाद इसमें डालेंगे हम एक गिलास पानी और हमें इसे इतनी देर पकाना है कि जिससे इस रेमेडी का जो पानी है वो आधा रह जाए। अब इस तलते हैं हम गैस पर।
तो इसके लिए हमने चाय गैस पर चढ़ा, पानी गैस पर चढ़ा दिया है। और अब हम इस, इस बात का खास ख्याल रखें कि ये हमें तेज़ गैस पर नहीं उबालना है। इसके लिए हमें गैस अपनी स्लो रखनी है और अपने पानी को तकरीबन पाँच से सात मिनट उबालना है, जितना कि हमारा जैसे एक गिलास पानी रखा है तो आधा गिलास रह जाए, ठीक है। अच्छे से उबालना है धीमी गैस पर। तो देखो पानी का कलर एकदम से चेंज हो गया है। इतना पावरफुल टोनर तैयार होगा, आपके बालों में एक नई जान डालेगा, आपके बालों की ग्रोथ भी अच्छी करेगा, जो स्कैल्प में इन्फेक्शन वगैरह उसको भी ख़त्म करेगा, बालों की जड़ों को मजबूत बनाएगा, टूटते झड़ते बालों को भी रोकेगा। हाँ जी, तो हमने पाँच से सात मिनट हो गए हैं, तो हमने उबाल के अब ठंडा करके आपको किसी भी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है इसको। अब उसमें एक और हमें सबसे अच्छी चीज़ डालनी है जो कि इस पावरफुल टोनर को बेस्ट रिजल्ट देगी मिलके। तो अब हम लेंगे इसमें लेमन। हाँ जी, लेमन के गुणों से सभी पर जानते हैं कि कितनी ज़्यादा फ़ायदा करता है। Lemon citric acid, vitamin C भरपूर मात्रा में होता है, हमारे बालों से डैंड्रफ ख़त्म करता है, बालों से बालों में नई जान डालता है, बालों में शाइनिंग लाता है, बालों को मजबूत भी बनाता है नींबू। अब दोनों चीज़ को अच्छे से मिक्स करके आप चाहे तो इसे किसी स्प्रे बोतल में भर के रख सकते हैं या फिर कॉटन की हेल्प से भी अपने बालों में लगा सकते हैं। और इस जो रेमेडी है, ये टोनर है, इसे किसी भी एज का लगा सकता है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और इसे आप बना के भी रख सकते हैं आराम से, हफ्ते में तीन बार इस्तेमाल करने के लिए, हफ्ते भर के लिए बना के रख लो। तो आप चाहे तो इस पर बोतल में भर के अपने बालों में लगा लें या फिर कॉटन की हेल्प से मांग निकाल निकाल के भर भर के लगा लें। लगा के आपको छोड़ देना है तकरीबन चालीस से पैंतालीस मिनट के लिए। फिर किसी भी शैम्पू से आप वॉश कर लें जो आप इस्तेमाल करते हो। बेस्ट रिजल्ट के लिए हफ्ते में दो से तीन बार इस्तेमाल करें। देखना कुछ ही दिनों में आपके बाल काले, लंबे, घने, मोटे, मजबूत होंगे। बालों के टूटने की समस्या है वो भी खत्म होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। राधे राधे।